अलेखों के बारे में पिछली कक्षाँ में अच्छे से पढ़ चुके हैं आपका ग्राफ क्या होता है पाई चार्ड क्या होता है आएट चित्र क्या होता है इसके बारे में पिछली कक्षाओं में अच्छे से पढ़ चुके हैं आईए निर्देशांगों के बारे में इस कक्षाओं में पढ़ते हैं कि आपके निर्देशांग क्या होते हैं और किस प्रकार उनका हम यूज करते हैं अपने questions में, अपने अभ्यास प्रशनों में और आलेक चित्र, आयक चित्र को बनाने में उनका किस प्रकायर प्रियोग किया जाता है यह मच्छे से सीखते हैं, तो आईए देखते हैं आगे राखिक आलेक, राखिक आलेक, रेखा आलेक, अनेक रेखा खंडों को परस्पर मिलाकर बनाया जाता है यह बात आपको पता है, और कभी-कभी यह आलेक एक पूरी एक खंडित रेखा भी हो सकती है जैसे आलेग को रैखिक आलेग कहते हैं ऐसी जो हमारा आलेग बनता उसको क्या बोलेंगे हम रैखिक आलेग ऐसे आलेग को बनाने के लिए हमें वर्गी करत कागज पर कुछ बिंदू अंकित करने पड़ते हैं कुछ बिंदू क्या करेंगे हम अंकित करने पड़ेंगे और हम सीखेंगे कि वर्गाक्रित कागज पर बिंदू आसानी से कैसे अंकित किये जाते हैं और हो सकते हैं यह बात आपकी clear हो गई तो आसानी से किस प्रकारूं को अंकित किया जा सकता है और किस प्रकारूं का यूज हम कर सकते हैं यह बात आपको अच्छे समझ में आ गई तो हमने कुछ बिंदू लेने हैं वरगाकर्थ कागश लेना है अपको जैसे यह आपको एक bord लिया गया आपने वरगाकर्थ और उस पर कुछ बिंदू को आपको लेना है आप उन्स बिंदू को बना कर आके रैकिक अलेक बना सकते हैं अब next देखिये अध्यापिका ने श्याम पट पर एक बिंदू उंकित किया फिर उसने विध्यारतियों से पूछा कि वे उसकी श्याम पट पर इस्तिति कैसे वर्णित करेंगे इस पर अनेक उत्तर मिले क्या क्या उत्तर मिले यह बिंदू श्यामपट के उपपर वाले आदे भाग से है Secondly क्या यह बिंदू श्यामपट के बाए किनारे के पास है Third क्या है यह बिंदू उपपर बाए वाले बाए कोने के बिलकुल पास में है तो यह आपको तीन questions के answer मिले इसमें यह बिंदू श्यामपट के उपपर वाले आदे भाग में है यह बिंदू आपने जो बनाया श्यामपट के यह बाए आदे भाग में है यह बिंदू श्यामपट के बाए किनारे के पास है अब यह किनारा बता दिया है और यह बिंदू बाए कोने के बिलकुल पास है क्या है निर्देशंग कल्प ना कीजिए कि आप यदि थेतर में जाते हैं और अपनी आरक्षित ACT ढोंगते हैं जो आपकी रिजर्व सीट होती है इसके लिए आपको दो संख्या चाहिए पंkti संख्या और सीट संख्या तो पैले आप कौन सी पंक्ती में और कौन से नंबर के आपकी सीठ है या आपको पता होना चाहिए किसी तल में बिंदू की स्थिति निर्धार्ट करने का यही आधार है तो आप क्या करेंगे आधरती 15.12 पर ध्यान दीजिए कि बिंदू 3, 4 कि जिसकी दूरी क्या है बाएं किनारे से 3 काई और निचले किनारे से 4 काई है वर्गी करत कागश पर किसी प्रकार अंकित किया गया है तो आपको दिया गया है क्या X एक Y तो आपको दिये गये हैं जैसे बिंदू 0 से 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह 1, 2, 3, 4, 5, 6 आप उर्वाधर अक्ष क्या है अत्वाध एक्स अक्ष बोलेंगे और आपका शैतिज अक्ष को हम क्या बोलते हैं एक्स अक्ष और यह O क्या है आपका मूल बिंदू है जो आपको बताता है कि कितनी उचाई पर चले आपको कितना आ गया 3, 3, 4 आपको दिये गए है यह 3 और यह आपका 4 यह 1 आपका यह आँए और वर्गे क्रत कागज पर हमने बनाया और इससे सुविदा होती है कि हम क्या कर सकते है X अक्ष तता Y अक्ष निधारित करते हैं इससे हम कह सकते हैं कि 3 और चाई जो बिंदू है वो निर्देशांक है तो इसकी निर्देशांक क्या होंगे जहां पर यह बिंदू लिया जाएंगे वो इसकी निर्देशांक कहलाते है अब देखिए उधारा नंबर आपको दिया गया है 3 एक आलेक में बिंदू 4 और 3 अंकित कीजे क्या यह वही बिंदू है जो 3 और 4 दर्शाते है अब देख सकते हैं हल वर्गा करित कागज पर X अक्ष पर तता Y अक्ष निर्दारित कीजे यह वास्ता में संख्या रेखाएं हैं मोल बिंदू 00 से प्रारम कीजे और 4 क्या है इकाईया दाई और चलकर फिर 3 इकाई उपर की और चलें और आपको बिंदू 3, 4 और 3 राप्त होता है आकरती 15.13 देखकर अब देखें आकरती दी गई है आप समझ सकते हैं कि बिंदू 4 और 3 बिंदू 3 और 4 अलगर बिंदू है अब देखें यह क्या है आपका 4 है बिंदू अब देखें यह आपको 3 बिंदू यह आपका 4 यह आपको अलगर दिये गए और यहाँ पर आपको क्या आगया 3 यह आगया आपका 4 यह बात के लिए रोगए यहाँ से आपने एक बिंदू यहाँ से लिया और एक बिंदू आपने यहां से लिया तो आपको पता चल गया कि चार अरती निकाई कि जो बिंदू है वो अलग-लग किस प्रकार हमने इसमें लिये हैं अब नेक्स देखिए उधारा नमबर चार आकरती 15.14 देखकर निम्न आकरती बिंदू की स्थिति के लिए उप्युक्त अक्षर चुनिए तो आपको दो गए है टू और वन सेकिंड जीरो और फाइव थार्ड तू कोमा जीरो तथा लिखिए और यह क्या है आपका बिंदू आपको तो आपको य क्या बोलेंगे आप अक्षब बोलेंगे अब इसमें देखिया आप क्या है 2 में आ रहाहा हैरा है यह आपका 1 यह आपका ऐच्ञा फाइबана कों मत जाहने थ्या आपका 5 यह ने की जाहता है 1 मन आकश दिसका स्यानाaces के जालके चाहराज वाला क्या है तू और वन है बिंदू इ डिन नहीं है इपर है डिन नहीं है ये देखिए कश्य करता है where वरिकों किया साथ चल्चा किई और थर्ड क्या है टूज़ीरों य treaty दूजेमें गार यह वे नहीं आ पर often एक ö जिर शान किया है एंच Unf 4 और 5 अब देखें यहां पर अब बिंदू A के निर्देशांग आगए बिंदू F के निर्देशांग क्या है 5.58,0 यह बात अब क्लिर होगे नेक्स देखिए उधारर 5 निम्री बिंदू को वर्गा करेत कागच पर अंकित कीजिए और देखिए कि क्या वे सभी एक ही सरल रे अब देखिए क्या है पस्ट में 02050603.5 सेकंड आपको दिया गया है A में 11, B में 1 और 2, C में 1 और 3, पिर आपको 4 में D में दिया गया है 1 में 4, अब देखिए आपको दो दिये गए यहां बिंदू एक ही रेखा पर इस्तित है जिसका क्या है Y अक्षे, X और Y, X और आपका यहां सावी बिंदू एक ही रेखा पर है, यह है रेखा AD, अब देखिए आपको दो दिये गए है इस प्रकार, बिंदू Y अक्ष पर, अब देखिए यहां पर देख लेंगे हैं यहां पर क्या दिया गया है, यह 3 दिया गया है, 1 और 3, 1 पर 3, फिर आपको निदेश आंग क और 3 आपका ये दिया गया है यह तक अब 2nd क्या है यह पर 3rd क्या है 3 और आपका 3 4 और आपको दिया गया है 3 पर तो आपके क्या हो गए निर्देशांग क्या हो जाते हैं आपके बिंदू निर्देशांग अब देखिए O बिंदू दिया गया है वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स यह बाई जैड वाई एक्स और डबलू यह क्या दिया गया आपको सिक्स और टू इन देशन कहां पर आ रहा है आपके 5 पर और वैसे आपका किस पर आ रहा है यह थ्री पर देख सकते हैं यहां पर यह आपका 3 पर 5 पर वैसे किस पर आ रहा है 3 इसके 3 और 5 होगे निर्देशनक यह आपका 6 पर आ रहा है वैसे आपको नीचे किस पर आ रहा है 2 पर तो 2 और 6 इसके क्या होगे यह भी क्या होगा इसके निर्देशनक निर्देशनक यह बात आपके लिए रहोती यह भी निर्द 3 और यह क्या दिया गया आपको 2 6 3 5 5 3 और 6 2 आप देखिए आपर 0 x-axis y-axis और कितने आगए आपके 0 2 0 3.5 0 5 और 0 6 पिर आगए आपके x और y 1 2 3 4 5 6 7 यह भी आपको क्या दिये गए है इस प्रकार दिये गए है 1 1 1 2 1 3 1 4 और यह क्या आपके 1 2 3 4 5 6 7 अब देखिए इस अभी बिंदू एक ही रेखा पर है और हम kl या km या mn आदी नाम दे सकते हैं यहां x अक्ष के समानतर है ति किसके है? x अक्ष के किया है समानतर यह बिंदू एक ही रेखा पर है और हम इसे xy या wy y y या y-z नाम दे सकते हैं आप देखेंगे यहां पर क्या है one or one यह आपका one or two फिर आपका one पर ही आ रहा है one or three फिर आपका आ रहा है one or four है one पर यह रेखा जो है आपकी पूरी और यह बढ़ते जा रहे हैं आपके two, three, four तो यह भी क्या हो गए निर्देशांग हो गए इसके और यह भी क्या आगए इसके निर्देशांग हम next देखिए तो आज हमने क्या सीखा तो हमने क्या सीखा आईए उन टेबिल को दुबारा से पढ़ते हैं और समझते हैं कि हमने निर्देशांग को कैसे लिया है निर्देशांग क्या था one or three अगर हम निर्देशांग पहले से दिये हैं तो हम उनकी according चलेंगे one or three तो यहाँ पर देखिए one or three one or three पर यहाँ पर आगया और आपको यह आगया फिर आपको two or three दिया गया था यहाँ पर हम ले लेता है यह बिंदू आकरती फिर three or three फिर आपको four or three आपके n वाले point पर दिये गया है अब यहाँ पर डबलू two six इसको हम एक और बना लेते हैं आकरती दो आकरती आप यहाँ पर बना सकते हैं इस पर आप one two three four यहाँ पर भी हम जालेंगे जिडिन यहाँ आपका एक्स यहाँ आपका य अक्ष one two three four five उन हम कैसे ले सकते हैं में आ पर one or three तो one and three बना बना और इस प्रकार फिर आपका आता ही two or three तू और three पर यहाँ point पर पैर आता है three three और यह आगे आपका point फिर आपका आता है क्या 4 और 3 तो 4 आपका यह आगे और 3 तो आपकी समान रेखा यह बन गई क्या बन गई समान रेखा अब देखें यहां पर एक यहां बना लेते हम य अक्ष और एक एक्स अक्ष 2 3 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 अब देखें 2 6 2 और 6 फिर आपका क्या है 3 5 3 और 5 फिर आपका क्या आता है 5 और 3 5 और 3 यहां आएगा फिर 6 और 2 आगे आपके यहां पर तो इन रेखाव को हम जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगी रेखा चितर हो जाएगा इस प्रकार आपका इक कोशन आ गया समझ में आपको इतना तो आपके क्या होते है निवदेशांग तो आप 1 और 3 निवदेशांच इनको एक को X और एक को Y मानेंगे एक को X दूसरे को Y इसी प्रकार में भी 2 हमारा X यह Y 3 हमारा X 5 हमारा Y 3X 5X और 3Y इस बार 6X और 2Y इस प्रकार हमारा यह चलता है तो आज हमने क्या सीखा कि हम किस प्रकार आयच चित्र बना सकते हैं अब देखिए और संख्यारिखा बना सकते हैं आयच चित्र के लिए आप क्या करेंगे यहां नीचे नंबर ले लेंगे X और एक Y अक्ष यहां हम ओक मोल बिंदू माल लेंगे अब यह हम विवेंट प्रकार के आकरतियां ले सकते हैं पहले हम बिंदू वाला लेते हैं जैसे हम देशांग ले लेंगे 2 और 3 5 और 2 6 6 और 2 अब देखे 2 और 3 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 अब देखे 2 और 3 तो 2 X पर और 3 Y पर एक रेखा ही आ गई आपके उसी प्रकार आपका आता है 5 और 2 तो 2 तो आपका यहां पर आएगा और 5 आपका यहां आएगा बिंदू तो यह बिंदू उपर तक आप ले गए इस लाइन को हम अटा देते हैं तो यह लाइन अपकी यहां तक बने फिर 6 और 2 आता है आपका 2 6 और 2 तो 6 आपका कौन सा X-axis पर और 2 आपका यह वाला यह बिं यह आपका क्या बन गया रेखा चित्र यह निर्देश आंकों को आपने ले लिया यह क्या X यह Y यह X यह Y यह X और यह Y क्या हो गई हमारे निर्देश आंक इतनी बात आपको समझ वें कि हम निर्देश आंकों कैसे ले सकते हैं कैसे उससे बेस हम आया चित्र चित्र रेखा सकते हैं और उसमें वेस कोश्चनों को असानी से कर सकते हैं आगे कम नेक्स क्लास में सीखते हैं आज के लिए थेंक्यू